नमस्कार दोस्तों, Educational Talks में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और दोस्तों आज की इस video में हम आपको बताएंगे Indian Navy MR का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर। और दोस्तों इसमें हर क्वेश्चन के लिए आपको 10 से 12 सेकंड का समय भी दिया जाएगा। ऐसे ही क्वेश्चन पाने के लिए हमने इस video के डिस्क्रिप्शन में हमारी वेबसाइट का लिंक भी दिया है, तो आप वहां से भी देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, समय को न गवाते हुए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से कौन सा हीमोग्लोबिन का एक प्राथमिक कार्य है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से ऑक्सीजन का वहन करना हीमोग्लोबिन का एक प्राथमिक कार्य है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, संवहनी बंडल किस में अनुपस्थित रहते हैं? तो इसका सही आंसर होगा ये बोयोफाइटा में अनुपस्थित रहते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सीरिया लेसरटाइडी किसका वैज्ञानिक नाम है? तो इसका सही आंसर होगा यह छिपकली का वैज्ञानिक नाम है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, रसायन शास्त्र में साबुन किसका लवण है? तो इसका सही आंसर होगा यह वसा एसिड का लवण है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से कौन से बलों की एक ऐसी जोड़ी है जो परिमाण में बराबर, विपरीत दिशा में निर्देशित और सीधी दूरी या श्रेणी में विस्थापित रहती है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से युगल एक ऐसी जोड़ी है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस प्रकार का रोगजनक जल जनित बीमारी सोर्स का कारण बनता है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से वायरल, यह एक सोर्स बीमारी का कारण बनता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, घूर्णन करने वाली वस्तु पर लगाए गए एक बड़े बल का परिणाम बड़े किस में होता है? तो इसका सही आंसर होगा यह परिमाण बड़े बल आघूर्ण में होता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भौतिक यात्रा चुंबकीय प्रवाह घनत्व की इकाई क्या है? तो इसका सही आंसर होगा इसकी इकाई टेस्ला है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से किसमें कोशिका भित्ति नहीं होती? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से माइकोप्लाज्मा में कोशिका भित्ति नहीं होती। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से किसको कोशिका का शक्ति ग्रह भी कहा जाता है?
तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से सूत्रकणिका को कोशिका का शक्ति ग्रह भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से ध्वनि स्वरमान को कौन निर्धारित करता है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से आवृत्ति ध्वनि स्वरमान को निर्धारित करती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सी घटना प्रकाश की कण प्रकृति को दिखाती है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से प्रकाश विद्युत प्रभाव घटना प्रकाश की कण प्रकृति को दिखाती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जाइलम निम्नलिखित में से किसके परिवहन में सहायता करता है? तो इसका सही आंसर होगा यह पानी के परिवहन में सहायता करता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, लाल किले में मुगल अस्तित्व किसके पतन के साथ समाप्त हुआ? तो इसका सही आंसर होगा यह बहादुर शाह जफर के पतन के साथ समाप्त हुआ। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत की सिलिकॉन वैली कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा भारत की सिलिकॉन वैली बेंगलुरु में स्थित है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बलतोड़ा हिमनद कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा बलतोड़ा हिमनद कराकोरम पर्वतमाला में स्थित है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत की प्रथम महिला शासक कौन थी? तो इसका सही आंसर होगा भारत की प्रथम महिला शासक रजिया सुल्तान थी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो इसका सही आंसर होगा भारत के प्रथम governor general Lord William Bentinck थे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन से ग्रह को पृथ्वी का जुड़वा भी कहा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से शुक्र ग्रह को पृथ्वी का जुड़वा ग्रह भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस काल्पनिक रेखा के द्वारा समान वर्षा स्तर वाले स्थानों को जोड़ा जाता है?
तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से समवर्षा रेखा के द्वारा समान वर्षा स्तर वाले स्थानों को जोड़ा जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, महात्मा गांधी ने सन 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन कहां से आरंभ किया था? तो इसका सही आंसर होगा यह साबरमती आश्रम से आरंभ किया था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से किसने गदर पार्टी की स्थापना की थी? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से लाला हरदयाल ने गदर पार्टी की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार किसने स्थापित किया था? तो इसका सही आंसर होगा स्वीडन ऑफ सेंट्रल बैंक ने स्थापित किया था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से कौन सा भारत का पहला वायसराय था? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से लॉर्ड कैनिंग भारत का पहला वायसराय था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सुल्तान रजिया बेगम किसकी बेटी थी? तो इसका सही आंसर होगा सुल्तान रजिया बेगम इल्तुतमिश की बेटी थी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में स्थापित प्रथम बैंक का क्या नाम था? तो इसका सही आंसर होगा भारत में स्थापित प्रथम बैंक का नाम बैंक ऑफ हिंदुस्तान था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, स्वतंत्र भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री कौन थे? तो इसका सही आंसर होगा स्वतंत्र भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एथलेटिक्स विश्व कप के उद्घाटन संस्करण में निम्नलिखित में से कौन सा देश जीता था? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से संयुक्त राज्य अमेरिका देश जीता था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, फुटबॉल विश्व कप टूर्नामेंट 2018 में निम्नलिखित में से कौन सी टीम रनर अप रही थी?
तो इसका सही आंसर होगा निम्नलिखित में से क्रोएशिया टीम रनर अप रही थी। तो चलिए दोस्तों, आज की इस video में बस इतना ही। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन का बटन भी जरूर दबाइए ताकि आगे हमारी आने वाली वीडियो आपको इसी तरह समय समय पर मिलती रहे। और दोस्तों, ऐसे ही क्वेश्चन पाने के लिए हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारी वेबसाइट का लिंक भी दिया है, तो आप ऐसे ही क्वेश्चन वहां से भी देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आगे मिलते हैं नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।